नमस्कार विद्यार्थियों, मैं Manish Kumar Sharma success point Barmer में आप सभी प्यारे विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। जैसा कि विद्यार्थियों, हमने हमारे पिछले वीडियो में आप सभी को एक सूचना दी थी कि प्रयोगशाला सहायक की जो नई भर्ती है उस भर्ती का इंतजार है वो विद्यार्थियों का कब खत्म होगा, और उसमें मैंने आपको बताया था कि तकरीबन सितंबर या अक्टूबर तक आपको इसका नोटिफिकेशन है वो मिल जाएगा। हाल ही में हमारे बोर्ड जो बोर्ड के अध्यक्ष जो है आलोक राज जी, उन्होंने सोशल मीडिया एक्स अकाउंट पे एक पोस्ट डाली जिसमें उन्होंने लिखा कि हमें प्रयोगशाला सहायक भर्ती का जो अभ्यर्थना है वो प्राप्त हो चुका है और जल्द ही इस एग्जाम के लिए कैलेंडर जारी करेंगे। अब इसका मतलब क्या है, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थियों के डाउट है कि साहब भर्ती कब होगी, नोटिफिकेशन कब आएगा, पेपर कब होगा, पद कितने होंगे। तो उसी के लिए आज का हमारा ये वीडियो है। सबसे पहले अगर बात करें नोटिफिकेशन की, तो नोटिफिकेशन है वो आपको अब कभी भी मिल सकता है, सितंबर के लास्ट में, अक्टूबर के स्टार्टिंग में कभी भी आपको नोटिफिकेशन है वो जारी हो जाएगा, आपको ये नोटिफिकेशन इस भर्ती का मिल जाएगा। दूसरी बात आती है कि पेपर कब होगा। देखो, बोर्ड ने एक कैलेंडर जारी कर रखा है विभिन्न परीक्षाओं का, उन परीक्षाओं का जिनका नोटिफिकेशन इन्होंने पहले से निकाल दिया या जिनके फॉर्म भरे जा रहे हैं या भरे जा चुके हैं। तो वो जो कैलेंडर है आप अगर देखोगे तो उस कैलेंडर में मार्च तक के एग्जाम दिए हुए हैं। तो आइडिया यही है कि इसका जो पेपर है वो लगभग मार्च के बाद ही होगा। मार्च में बोर्ड के एग्जाम भी होते हैं टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के, तो आप मान के चलो इस भर्ती में अगर आज से ही अपने समय को काउंट करना शुरू करें तो आपको तकरीबन छह से सात महीने तैयारी की मिलेंगे। बड़ा पेपर नहीं है इतना, छह से सात महीने अगर आप अच्छे से एक बार पूरे कोर्स को पढ़ लो और उसका रिवीजन कर दो तो चयन करवाना है बहुत ही आसान है। तो तकरीबन मार्च के बाद ही होगा इसका पेपर, और आप इसके लिए निश्चिंत रहिए कि पेपर मार्च से पहले संभावना बहुत कम है। बाकी ये नोटिफिकेशन के साथ अगर कैलेंडर भी जारी करते हैं तो विद्यार्थियों के लिए बहुत ही अच्छी चीज होगी। दूसरी बात आती है पद की। तो पद का मैंने हमारा जो पिछला वीडियो था लैब असिस्टेंट के लिए उसमें भी बताया था और अब फिर कह रहा हूं, पद आपको इतने ज्यादा नहीं मिलेंगे। एक कटु सत्य है, मैं आपको खुश करने के लिए बोल दूं हजार प्लस की वैकेंसी होगी, पंद्रह सौ प्लस की वैकेंसी होगी, नहीं होगी इतने पदों की। पद कम ही होंगे, लेकिन हमें सिर्फ एक पद चाहिए।
जो विद्यार्थी पिछले एक दो साल से लगे हुए हैं इस वैकेंसी के पीछे की कब लैब असिस्टेंट की भर्ती आएगी और हम पूर्ण रूप से इसके पेपर को पास करें, वो बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ रहे हैं। इसी तरीके से पढ़ते रहिए, आपका चयन निश्चित तौर पे होगा। आपको पदों को नहीं देखना है कि भर्ती कितने पदों पर है। और जो विद्यार्थी जिन्होंने पिछले साल ही ट्वेल्थ बोर्ड के एग्जाम दिए, चाहे वो साइंस वर्ग के हो, चाहे वो होम साइंस के लिए हो, चाहे वो Geography के लिए हो, क्योंकि लैब असिस्टेंट है वो कृषि विभाग में भी आएगी, शिक्षा विभाग में भी आएगी, कॉलेज शिक्षा विभाग में भी आएगी, और Geography, होम साइंस और साइंस स्ट्रीम तीनों के लिए आएगी। तो सभी को अभी से लग जाना है कि हाँ हमें चयन लेना है, कुछ भी हो, कितने भी पद हो, हमें हमारा सिलेक्शन करवाना है। अब बहुत सारे विद्यार्थी ये भी कह रहे थे कि सर आपका कोर्स लॉन्च होगा तो कब होगा, होगा भी या नहीं होगा, तो उनके लिए मैं एक सूचना दे देना चाहूँगा। वैसे ये जानकारी की वीडियो थी, कोर्स से संबंधित वीडियो नहीं थी, तो जल्दी हमारा कोर्स आएगा। अगले 15 से 20 दिन के बाद में हमारा कोर्स है वो नया कोर्स लॉन्च हो जाएगा, जिसकी जानकारी आपको अलग से वीडियो में मिल जाएगी। जिन विद्यार्थियों ने पिछले साल बोर्ड के एग्जाम दिए उनके लिए बेहतरीन मौका है। आपकी उम्र अभी 17-18 साल हुई है और अभी आप 6 महीने अच्छे से तैयारी कर लोगे तो आपके पास एक बेहतरीन गवर्नमेंट जॉब है वो होगी। तो आसान्वित हूँ आपको आज का वीडियो या जिसमें जो भी इस वीडियो में जानकारी दी वो समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट वीडियो में लैब असिस्टेंट के लिए जो भी जानकारी होनी चाहिए एक विद्यार्थी को जो तैयारी कर रहा है या करना चाहता है, उस वीडियो के साथ आपके साथ रूबरू होऊंगा। तब तक आप पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। आप सभी का जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।